श्री शिवाय नमस्तुभ्याम, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? देखिए, आज का ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है। हम सभी को पता है कि अभी श्राद्ध पक्ष के पावन दिन चल रहे हैं, पितृ पक्ष के दिन चल रहे हैं और आज तीन अक्टूबर को श्राद्ध पक्ष की Panchmitithi है, मंगलवार का दिन है और इसीलिए आपको एक चुटकी हल्दी वाला एक विशेष उपाय करना है। और आज के इस पूरे वीडियो में हम तीन बहुत ही सुंदर से प्यारे से उपाय के बारे में हम आपको बताएंगे, जो कि आपको श्राद्ध पक्षों के दिनों में करना है। देखिए, ये सारे उपाय पितृदोष को पितृ आशीर्वाद में बदल देंगे और आपके जीवन के सारे दुखों का अंत हो जाएगा। देखिए, ये उपाय विशेषकर उनको करना चाहिए जिन माताओं के जो बच्चे हैं अगर सफल नहीं हो पा रहे हैं तो विशेष उनके लिए उपाय है। साथ ही साथ पितरों की विशेष कृपा प्राप्त करने के लिए, यानी कि घर में धन की आवक हो, घर में किसी भी प्रकार का संकट हो तो वो दूर हो जाए, घर में किसी भी प्रकार का रोग हो तो वो दूर हो जाए, तो भी आपको ये उपाय करना चाहिए। तो देखो, आज के इस पूरे वीडियो में तीन बहुत ही सुंदर से प्यारे से उपाय के बारे में हम आपको बताएंगे, जो कि आपको बेलपत्र से करना है, चावल से करना है, शहद से करना है। ये तीनों उपाय पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुन करके, समझ करके समझाने का प्रयास करूंगा। लेकिन उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूं, आप अगर आपके पितरों को सच्चे दिल से चाहते हैं ना, तो चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में जय पितृदेव सभी को लिखना है। देखो, तीन सुंदर से उपाय के बारे में बात करेंगे। सबसे पहला उपाय, अगर आपके घर में आपको ऐसा लगता है ना कि पितरों की वजह से बहुत सारी समस्या हैं, हमारे पितृ जो हैं वो तृप्त नहीं है, हमें पितृदोष लगा हुआ है, तो घर का कोई भी व्यक्ति ये उपाय कर सकता है। पितृदोष को पितृ आशीर्वाद में बदलने के लिए किसी भी प्रकार का गलत माहौल हो, घर में बच्चों की जो बुरी संगत पड़ गई है तो आप ये उपाय करेंगे, घर में धन की आवक नहीं है तो आप ये उपाय करेंगे। तीन बेलपत्र लेना है। देखो, ये उपाय बहुत ही ज़्यादा सिंपल है और, और पूज्य गुरुदेव की पुस्तक तर्पण से लिया गया है। देखो, करना क्या है, तीन बेलपत्र लेना है। बेलपत्र शुद्ध होने चाहिए, कटे फिटे बेलपत्र आप उपयोग में नहीं ले सकते। तीन बेलपत्र लेना और तीनों बेलपत्र को देखो, आज करना चाहो तो आज भी कर सकते हो, नहीं तो पितृ पक्ष में कभी भी सोलह श्राद्ध में चौदह अक्टूबर के पहले पहले ये उपाय आपको करना है। क्या करना है, तीन बेलपत्र लेना है और तीनों बेलपत्र को आपको घर से लेकर के निकलना है। सुबह से लेकर के शाम तक ये उपाय किया जा सकता है। क्या करना है, सबसे पहला बेलपत्र आपको बेलपत्र के पेड़ के वहां पर रखना है। देखो, समझना, पूज्य गुरुदेव ने तीन वृक्ष बताए हैं।
जो कि है पितरों के, जो कि पितृ पक्ष में पितृ का निवास उन वृक्षों में होता है, ठीक है। तो सबसे पहला एक बेलपत्र आपको बेलपत्र के पेड़ की जड़ में रखना है। आप जब रखोगे तब आपका जो मुख होगा वो दक्षिण दिशा की तरफ होना चाहिए, डंडी का जो हिस्सा होगा बेलपत्र का वो आपकी साइड होना चाहिए, और बेलपत्र का जो चिकना वाला हिस्सा होगा और बेलपत्र का जो चिकना वाला हिस्सा होगा वो ऊपर की साइड होना चाहिए, ठीक है। अब आपको इस प्रकार से बेलपत्र रख देना है और आप जब बेलपत्र रखोगे तब आपको ओम श्री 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 पितृदेवभ्यो नमः इस मंत्र का जाप करना है। देखो स्क्रीन पर आपको मंत्र मिल जाएगा, 11 बार मंत्र का जाप करना और एक बेलपत्र आपको रख देना है बेलपत्र के पेड़ की जड़ में। दूसरा जो बेलपत्र का पत्ता है वो आपको रखना है बरगद के पेड़ के वहां पर। जब रखोगे तब ये क्रिया यही रहेगी, दक्षिण दिशा की तरफ मुख करके बैठ जाना, बेलपत्र रखना, डंडी का हिस्सा आपकी साइड होना चाहिए। ओम श्री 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 पितृदेवभ्यो नमः इस मंत्र का आपको जाप करना है। आगे आपको बात समझ में, ये दूसरा स्थान हो गया। अब जो तीसरा स्थान है वो है पीपल का पेड़। पीपल का पेड़ तो सबसे ज्यादा विशेष होता है पितृपक्ष में, क्योंकि पितृपक्ष में जब पितृ दक्षिण दिशा से धरती पर आते हैं पितृलोक से, तो वो सबसे पहले पीपल के पेड़ में ही वो उनका वास होता है। तो पीपल के वृक्ष को तो छोड़ना ही नहीं है, तो आपको पीपल के वृक्ष के वहां पर भी जाना है। इसी प्रकार से दक्षिण दिशा की तरफ मुख करके ये तीसरा बेलपत्र रखना है। ओम श्री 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 पितृदेवभ्यो नमः इस मंत्र का 11 बार जाप करना है। तो ये हो गया पहला उपाय। अब हम बात करते हैं दूसरे उपाय की। देखो पूज्य गुरुदेव कहते हैं घर में किसी भी प्रकार की समस्या हो, किसी भी प्रकार का संकट हो, आपके सारी परेशानियां, सारे संकट जो हैं वो दूर होने वाले हैं। पितृ पक्ष के 16 श्राद्ध में किसी भी दिन आप ये उपाय कर सकते हैं। आपको कुछ नहीं करना है, घर से निकलना है, घर से कुछ भी सामान नहीं लेना है, घर से निकलना है, सीधे गार्डन की तरफ जाना है और वहां से आपको थोड़ी सी घास तोड़ लेनी है। अब देखो धुरवा आप तोड़ सकते हैं, घास आप तोड़ लेना, और ये जो घास है थोड़ी सी घास तोड़ना है आपको, ठीक है। और उसके बाद ये जो घास है तोड़ करके आपके आसपास कहीं पर भी गौ माता हो तो गौ माता को प्रणाम करके ये धुरवा घास या या धुरवा घास आपको गौ माता को खिला देनी है। जो भी व्यक्ति पितृ पक्ष में खुद धुरवा घास तोड़ करके गौ माता को खिलाता है तो उसके जो पितृ हैं वो उन्हें आशीर्वाद देते हैं। जब आप खिलाओ तो पितरों का स्मरण करना, ओम पितृ देवताय नमः का जाप करना, गौ माता को प्रणाम करना सच्चे दिल से, और ये उपाय श्राद्ध में कभी भी आप कर सकते हैं। देखो बहुत ही प्यारा सा उपाय है, जो भी आपकी विशेष कामना है वो आपको वहीं पर गौ माता को खिलाते समय आपको बोल देनी है। ये हो गया दूसरा उपाय। देखिए अब हम बात करते हैं तीसरे उपाय की, जो कि सबसे महत्वपूर्ण उपाय है, स्वधा उपाय है। देखिए स्वधा माता की तीन पुत्रियां थी, मेना, धन्या और कलावती। ये सारी कन्या पितरेश्वर की मानसी पुत्री हैं, जो उनके मन से प्रकट हुई थी। तो देखो पूज्य गुरुदेव ने कल ही के दिन ये उपाय बताया है। यदि आपके बच्चे जो हैं आपकी बात बिल्कुल भी नहीं मानते हैं, अगर आपके जो बच्चे हैं उनको किसी भी चीज़ में सफलता नहीं मिल पा रही है, यानी कि कोई एग्जाम दे रहे हैं सफलता नहीं मिल पाती है, कोई काम करने जाते हैं, कोई व्यापार करते हैं, व्यापार ढंग से नहीं चलता, नौकरी के लिए प्रयास कर रहे हैं, नौकरी ढंग से नहीं मिल पा रही है। तो देखो ये जो है ये सब पितृ दोष के लक्षण है। अगर आपका खुद का व्यापार भी है ना, अगर वो ढंग से नहीं चल रहा है तो भी आपको ये उपाय करना है। देखो ये उपाय हो सके तो माता ही करेगी, ठीक है, माता अपने बच्चों के लिए कर सकती है या बच्चे खुद करना चाहते हैं तो बच्चे भी कर सकते हैं। देखो बहुत ही प्यारा सा सिंपल सा उपाय है, स्वधा माता का उपाय है, बहुत ही प्यारा। समझना किस प्रकार से करना है। एक खाली कटोरी घर से लेना है, ठीक है। अब, अब खाली कटोरी के अंदर आपको तीन सफेद फूल रखना है। तीन सफेद फूल किसी के भी ले सकते हैं, लेकिन केतकी के फूल उपयोग में नहीं आते हैं। कोई सा भी तीन पारिजात का फूल ले लो, या बहुत सारे सफेद फूल तो बहुत सारे मिलते हैं, मोगरे का फूल, किसी का भी आप फूल ले सकते हैं। तीन सफेद फूल के साथ में तीन चावल के दाने आपको लेना है। आ गई आपको बात समझ में। और आपको आपके घर के मुख्य द्वार के वहां पर आ जाना है। मुख्य द्वार के बाहर की साइड सीधे तरफ, यानी कि गेट के बाहर आपका जो सीधा तरफ होगा, आप जैसे ही गेट के बाहर निकलेंगे आपका जो सीधा तरफ होगा वहां पर आपको ये कटोरी रखना है और ये तीन फूल रखना है और तीन चावल के दाने भी कटोरी के अंदर रखना है। जब आप रखोगे तब आपको मेना, धनिया, कलावती इन तीनों का आपको नाम लेना है। देखो मेना, धनिया, कला, तीन के नाम लेना है। मेना, धनिया, कला, ये तीनों के नाम हमने आपको स्क्रीन पर बता दिए हैं। तीनों के नाम लेना और सफ़ेद फूल और ये चावल रखना। और उसके बाद और आपके जीवन में जो भी समस्या आ रही है, संतान से जुड़ी हुई, व्यापार से जुड़ी हुई, वो आपको बोलना है, ठीक है। 10-15 मिनट, आधी घंटे, आधी घंटे तक वो पड़ा रहने देना है वहाँ पर ही वो कटोरी। और उसके बाद ये कटोरी आपको उठाना है और उसके बाद सीधे मंदिर में जाना है। किस कौन से मंदिर में जाओगे? भगवान शिव के मंदिर में जाना है। और भगवान शिव के मंदिर में जैसे ही जाओगे आप, तो वहाँ पर जो नंदी जी हैं, नंदी जी के यहाँ पर आपको ये कटोरी का स्पर्श करवाना है। सीधे जो पेड़ उठा हुआ रहता है ना, वहाँ पर स्पर्श करवाना है। और स्पर्श करवाते समय भी आपको तीनों का, मेना, धन्या, कला, तीनों का नाम लेना है। और उसके बाद ये जो फूल हैं और चावल हैं, ये आपको भगवान शिव के वहाँ पर जहाँ पर माता अशोक सुंदरी का स्थान होता है, ये तीनों सफ़ेद फूल और तीनों चावल के दाने माता अशोक सुंदरी वाले स्थान पर अर्पित कर देना। यकीन मानिए ये स्वधा माता की जो तीन पुत्रियां हैं, मेना, धन्या और कला, ये तीनों आपके घर से पितृदोष को दूर कर देंगे। पितृदोष पितृ आशीर्वाद में बदल जाएगा और आपके सारे संकट दूर हो जाएंगे। तो ये भी उपाय आप कर सकते हैं। देखो तीन उपाय तो हमने आपको बता दिए। अब दो उपाय और विशेष हैं जो कि आज के दिन आप कर सकते हैं, क्योंकि आज के दिन है Panchmitithi. सबसे पहला उपाय यह है कि तांबे के पात्र के अंदर आपको एक चम्मच शहद मिला देना है और उसके अंदर जल भर करके आज के दिन आपको भगवान शिव के मंदिर में पितरेश्वर महादेव के नाम से आपको अर्पित कर देना है। Panchmitithi है, जो भी इस प्रकार से अर्पित करता है पितृ प्रसन्न होते हैं, तृप्त होते हैं, पितृ को तृप्ति मिलती है इससे, ठीक है। पहला उपाय। अब जो दूसरा उपाय है, आज Panchmitithi है, गोल बाती का भगवान विष्णु के निमित्त लगाना है। Panchmitithi पर भगवान विष्णु के निमित्त दीपक जो भी लगाता है उसके घर के सारे अंधकार दूर हो जाते हैं। और ये तो पितृ पक्ष की Panchmitithi है। तो आपको क्या करना है, एक गोल बाती का दीपक जिसके अंदर एक चुटकी हल्दी डालना है, जो घी का घृत का दीपक होगा उसके अंदर 11 काले तिल के डा-, दाने डालना है। और आज पंचमी की रात्रि में तुलसी जी की जड़ में आपको ये दीपक ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करते हुए 11 बार जाप करते हुए आपके जीवन के दुर्भाग्य दूर हो ऐसी कामना करते हुए आपको अर्पित करके आ जाना है। बस इतना सा उपाय करना है। तो देखो ये दो विशेष उपाय भी आप आज के दिन अगर करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। तो देखो आज के इस पूरे वीडियो में वैसे तो हमने 5 उपाय बताए हैं। तो देखो, देखो आज के इस पूरे वीडियो में 3 सुंदर से उपाय के बारे में हमने आपको बताया है। ये तीनों उपाय पितृ पक्ष के दौरान ही आपको करना है, श्राद्ध पक्ष के दौरान। अगर आपको कुछ भी चीज़ समझ में ना आए तो एक बार कमेंट में पूछ लेना। कुछ उपाय नए हैं, कुछ उपाय किताबों से लिए गए हैं। अगर आपको कुछ भी चीज़ समझ में ना आए तो एक बार कमेंट में पूछना, गलती नहीं, गलती आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।